दोस्तों, Bollywood के खिलाड़ी कहे जाने वाले अभिनेता अक्षय कुमार ने कई अभिनेत्रियों के साथ अभिनय किया है। साथ ही अक्षय कुमार आज भी इंडस्ट्री के एक जाने माने स्टार हैं। हर साल अक्षय कुमार की तीन से चार फिल्में रिलीज होती हैं और उन्होंने Bollywood इंडस्ट्री में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई है। लेकिन आज हम आपको उनकी फिल्मी दुनिया की नहीं, बल्कि उनकी लव लाइफ के बारे में बताने वाले हैं, जिसे जानने के बाद आप भी शर्म से पानी पानी हो जाओगे और आप भी Bollywood से नफरत करने लग जाओगे। तो जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप भी अक्षय कुमार के चाहने वालों में से एक हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। बता दें कि जब अक्षय कुमार स्टार्टिंग में इंडस्ट्री में आए थे, तभी उन्हें एक तिरसठ साल की अभिनेत्री से प्यार हो गया था और वह उनके साथ जीवन जीने का सपना देख रहे थे। वह अभिनेत्री कौन है और उनका अक्षय कुमार के साथ किस तरह के संबंध थे, इसके अलावा वीडियो के अंत में हम आपको अक्षय कुमार के एक ऐसे गंदे राज के बारे में बताने वाले हैं जिसे आप शायद ही जानते होंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जिस बूढ़ी अभिनेत्री के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं उनका नाम है रेखा। रेखा अस्सी के दशक की सबसे खूबसूरत अभिनेत्रियों में से एक है। उन्होंने कई अभिनेताओं के साथ काम किया है, लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि रेखा एक विधवा है। उन्होंने उन्नीस सौ नब्बे के दशक में मशहूर बिजनेसमैन मुकेश अग्रवाल से शादी की थी। आपको बता दें कि शादी के एक साल बाद रेखा के पति का सड़क दुर्घटना में निधन हो गया था, जिसके बाद रेखा ने अब तक शादी नहीं की। लेकिन एक विधवा होने के बाद भी रेखा अपनी मांग में सिंदूर भरती है। अब अगर बात करें अक्षय कुमार की तो बता दें कि एक समय में अक्षय कुमार और रेखा के अफेयर के चर्चे खूब सुर्खियों में थे। इन्होंने फिल्म खिलाड़ियों के खिलाड़ी में साथ में काम किया था। उसी की शूटिंग के दौरान दोनों काफ़ी नज़दीक आ गए थे, जिसके बाद दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। फिर दोनों ने शादी करने का फैसला किया, लेकिन उसी समय अक्षय कुमार की ज़िंदगी में ट्विंकल खन्ना की एंट्री हुई, जिसकी वजह से अक्षय कुमार ने रेखा के साथ अपने संबंध तोड़ दिए। आइए अब बात करते हैं अक्षय कुमार के दूसरे अफेयर के बारे में, जिसने पूरे Bollywood में तहलका मचा दिया था। जी हाँ, अफेयर था अक्षय कुमार और Priyanka Chopra का। तो चलिए खोलते हैं Priyanka Chopra और अक्षय कुमार के अफेयर के वह राज, जिसे जानने के बाद आप भी शर्म से पानी पानी हो जाओगे। उस समय अक्षय कुमार अपनी शादीशुदा जिंदगी में बहुत खुश थे और वे एक आठ महीने के बच्चे के पिता भी थे। फिर अक्षय कुमार की ज़िंदगी में Priyanka Chopra की एंट्री हुई। इन दोनों ने साल दो हज़ार तीन में आई फिल्म अंदाज में साथ में काम किया, जिसने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था। उसी समय अक्षय कुमार और Priyanka Chopra ने तीन फिल्में साइन की थी, ऐतराज, मुझसे शादी करोगी और वक्त। फिल्म मुझसे शादी करोगी की शूटिंग के दौरान दोनों काफ़ी नज़दीक आ गए थे और इन दोनों की केमिस्ट्री फिल्म में भी साफ-साफ देखी जा सकती थी। फिल्म वक्त की शूटिंग के दौरान इनकी नज़दीकियां इतनी बढ़ गई थी कि ज़्यादातर समय ये साथ में ही बिताते थे। दोनों ने अपने रिश्ते को पब्लिक में कभी भी स्वीकार नहीं किया, लेकिन अखबारों की खबरें उनके अफेयर के चर्चों से ही भरी रहती थी। उसके बाद अक्षय कुमार की पत्नी ट्विंकल खन्ना को इनके बारे में पता चला। जैसे ही ट्विंकल खन्ना को इनके अफेयर के बारे में पता चला तो उनके पैरों तले जमीन खिसक गई, लेकिन वह हार मानने वालों में से कहाँ थी। उन्होंने सिचुएशन को अपने हाथ में लेने की सोची। ट्विंकल खन्ना वहां पहुंच गई जहां अक्षय कुमार शूटिंग कर रहे थे। वहां उन्होंने Priyanka Chopra को देखा तो उन्हें इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि उन्होंने अक्षय कुमार को एक जोरदार थप्पड़ जड़ दिया। उसके बाद अपने बच्चे को छोड़कर ट्विंकल खन्ना मुंबई वापस आ गई थी। इतना ही नहीं, एक बार लड़ाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि ट्विंकल खन्ना ने अक्षय कुमार को घर से बाहर निकाल दिया था। फिर अक्षय कुमार को होटल में जाकर सोना पड़ा था। उन्होंने अक्षय कुमार को चेतावनी दे दी थी कि तुरंत प्रियंका के साथ अपने सारे संबंध तोड़ दे और कोई भी फिल्म साइन ना करे। अगर वह ऐसा नहीं करेंगे तो वह उन्हें तलाक दे देंगी। अब अक्षय कुमार को समझ में आ गया था कि उनकी शादीशुदा जिंदगी खतरे में है। उसके बाद अक्षय ने प्रियंका से सारे नाते तोड़ दिए। फिर कभी भी उन्होंने प्रियंका के साथ काम नहीं किया। वैसे दोस्तों, क्या वाकई में अक्षय कुमार का अफेयर Priyanka Chopra के साथ था या फिर उनकी पत्नी उन पर बेवजह ही शक कर रही थी? इस पर आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।